Hello friends, Duhan mushrooms and organic farming में एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं। देखिए, आज मैं हमें हमारे मशरूम्स प्रोडक्शन को, ये लगभग हमारा थर्ड फ्लश है जो अभी स्टार्ट हो रहा है। कुछ प्रोडक्शन हमने कहीं कहीं से थोड़ा से हार्वेस्ट भी की थी। आज मैं आपको हमारे जो हट होते हैं उसमें टेम्परेचर और Humidity का जो बहुत इंपॉर्टेंट एक रोल होता है उसके बारे में थोड़ा सा आपको बताने की कोशिश करूँगा। अभी देखिए, सुबह के लगभग साढ़े नौ बज रहे हैं और हमारा टेम्परेचर है ट्वेल्व पॉइंट सिक्स डिग्री और एटी सेवन Humidity है। फ्रूटिंग स्टेज के लिए जो आपको टेम्परेचर चाहिए वो आपका चौदह डिग्री के अराउंड चाहिए। बहुत नीचे चला जाएगा तो उससे भी आपकी प्रोडक्शन काफ़ी स्लो हो जाती है, उससे भी आपको लॉस होता है। और दूसरा जो आपको टेम्परेचर चाहिए वो तो चौदह से पंद्रह डिग्री और Humidity जो चाहिए वो एट्टी के अराउंड रहे, एटी, एटी फाइव तक चली जाए। अगर ये बहुत ज़्यादा नाइन्टी फाइव तक चली जाती है तो उससे भी हमें नुकसान होने का बहुत डर रहता है, क्योंकि उससे हमारे मशरूम्स के ऊपर लगातार पानी रुका रहता है। तो पानी रुकने की वजह से हमारे मशरूम्स काफ़ी पीले हो जाते हैं, जिसकी वजह से भी हमें काफ़ी लॉस होता है। वो येलो जो पिन हेड्स की प्रॉब्लम्स आ रही थी बीच में, वो थोड़ी सी हमें आई थी। देखिए जैसे कि ये है, ये येलोइज हो गया काफ़ी। ये मैं आपको थोड़ा सा क्लोजली दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये जैसे ये हो गया, तो ये जो पिन हेड्स इस तरह से येलोइज हो रहे हैं, इसके पीछे यही रीज़न है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये देखिए, हमें इनको निकालना पड़ेगा और यहाँ से निकालने के बाद हम वापस रिकेसिंग कर देंगे, ताकि किसी भी तरह की आने वाले टाइम में हमें green mould, yellow mould face ना करना पड़े। तो देखिए, ये जैसे कुछ पिन हेड्स हैं जो Humidity ज़्यादा होने की वजह से ये हमें इशू आ रहा था। और देखिए एक प्रॉब्लम ये भी है, ये अभी का जो इशू है कि हमें Humidity कई बार दिन में थोड़ी देर के लिए हमने फ्रेश एयर दी तो उसके साथ हमें Humidity कम होने की वजह से ये इशू हो रहा है, क्योंकि ये सूख जाती है ऊपर से। देखिए ये पानी कम की वजह से दिक्कत आई है, वो पानी ज़्यादा की वजह से थी और ये पानी कम की वजह से। तो मैं ये जो प्रॉब्लम्स आती हैं वो उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूँ। अदरवाइज़ ये काफ़ी अच्छे मशरूम्स लग रहे हैं, यहाँ इसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ मशरूम्स हैं जो बहुत हल्के ऊपर से आप देख सकते हैं थोड़े से रफ़ हो गए हैं। इसके पीछे का रीज़न यही है कि इसमें Humidity कम होने की वजह से पानी मॉइस्चर लेवल नीचे चला गया और उसकी वजह से फिर ये दिक्कत आ रही है। देखिए एक आधा पिन हेड्स यहाँ भी आप देख सकते हैं, ये, ये भी येलोइश है। ये हालांकि हटा के रखे हुए हैं, इसको हम जल्दी ही यहाँ से हटा के वापस से कवरिंग करेंगे ताकि और प्रोडक्शन अच्छी हमें मिल सके। तो उम्मीद करता हूँ आप सबको इसके बारे में जो Humidity और टेम्परेचर के बारे में जो कुछ जानकारी चाहिए थी वो मिली होगी। अगर फिर भी आपको कोई क्वेरीज हैं तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपको ज़रूर कोशिश करूँगा जो भी आंसर उसका बेस्ट आंसर हम दे सकते हैं उसके बारे में। Thank you दोस्तों।